अस्सलाम वालेकुम। आज हम लोग बात करने वाले हैं applications of Le Chatelier principle. Le Chatelier principle समझ लिया, प्रेशर, टेम्परेचर, कैटलिस्ट और कंसंट्रेशन के जो चेंजेस हैं उनके हवाले से बातचीत कर चुके हैं और आज उसको अप्लाई करना है कि इंडस्ट्रीज में कैसे Le Chatelier Principle को अप्लाई किया जाता है और फ़ायदा हासिल किया जाता है इन डिफरेंट प्रोसेसेस। एंड हमने दो प्रोसेस को डिस्कस करना है, Haber Process को और Contact Process को, स्टार्टिंग विद Haber's Process. तो ये जो प्रोसेस है ये बेसिकली कन्वर्ट करता है नाइट्रोजन और हाइड्रोजन गैस को अमोनिया में। यानी कि जब हम अमोनिया को प्रोड्यूस करना चाहते हैं तो इंडस्ट्रियली अमोनिया अमोनिया को प्रिपेयर किया जाता है with this process which is Haber process. और क्यों अमोनिया की इतनी अहमियत है, उसको क्यों प्रोड्यूस किया जा रहा है, तो याद रखिए कॉमन फर्टिलाइजर है जो आजकल क्रॉप्स को यानी कि फसलों को ज्यादा बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ये फर्टिलाइजर है बेसिकली अमोनिया। तो इस वजह से प्रोसेस भी अच्छा है और Le Chatelier Principle भी समझ में आ जाएगा, डबल मजे। इसी के साथ साथ ये जो प्रोसेस है बेसिकली इन्वेंट करने वाला जर्मन केमिस्ट था एक फ्रिट्ज हेबर, और नाइनटीन हंड्रेड्स में इसने इसको जो है वो सबसे पहली मर्तबा इन्वेंट किया था तरीके को। और वहां पे जो नाइट्रेट्स हैं उनको इस्तेमाल किया जाता था एक्सप्लोजिव बनाने में। ये जंग के जमाने की बात है, तो उस वक्त जो हथियार था वो यही था कि एक्सप्लोजिव बनाए जाएं। तो ये जो अमोनिया है ये बेसिकली इस्तेमाल होती थी नाइट्राइट्स बनाने में और वो एक्सप्लोजिव में इस्तेमाल होते थे। तो बहुत पुराना प्रोसेस चला आ रहा है और अब हम इस प्रोसेस से अपना फायदा करेंगे। अच्छा, तो क्या होता क्या इस प्रोसेस के अंदर नाइट्रोजन आ गया, हाइड्रोजन आ गया और बन जाता है अमोनिया। नाइट्रोजन को लिया हवा में से और नेचुरल गैस में से लिया हाइड्रोजन को, दोनों को कंबाइन किया और बन गए अमोनिया। हाँ, ये बात याद रखिएगा, जो यहाँ पे प्रोपोर्शन आपको नजर आ रहा है, एक नाइट्रोजन का मॉलिक्यूल होता है तो तीन मॉलिक्यूल होते हैं हाइड्रोजन के, यानी कि मोल्स होते हैं हाइड्रोजन के, और फिर जाके दो मोल्स बन जाते हैं अमोनिया के। प्रोपोर्शन अहम है, आगे इस बारे में बात करेंगे हम लोग। और क्योंकि ये एक एक्सोथर्मिक रिएक्शन है तो यहाँ के जो डेल्टा एच है वो है नेगेटिव 92.4 किलो जूल पर मोल। कुछ डिफरेंट वैल्यूज आपको मिलेंगी डिफरेंट जगह पर, क्योंकि 100% सेम नहीं रहती वैल्यू, लेकिन जब भी आपको वैल्यू मिलेगी ये बात तो कंफर्म है कि ये होगा एक एक्सोथर्मिक प्रोसेस, ये बात तो कंफर्म है। तो एक्सोथर्मिक वाली बात याद रखते हुए, इक्वेशन को याद रखते हुए अब हम देखेंगे Haber's Process को। मैंने बताया नाइट्रोजन हमने ली हवा से, nitrogen from air, hydrogen Lee from natural gas, और फिर वन बाय थ्री के रेशो से हमने इसको मिलाया, जो रिएक्शन है उसने ही आपको बताया कि नाइट्रोजन और हाइड्रोजन का वन बाय थ्री वॉल्यूम होता है, ठीक है। फिर इतना टेम्परेचर दिया, इतना प्रेशर दिया, ये वाला कैटलिस्ट दिया, ठीक है ना। इस बारे में बिल्कुल आखिर में बात करेंगे जब सारी की सारी Le Chatelier Principle को अप्लाई कर चुके होंगे, ठीक है। फिर यहां से रिएक्शन आगे बढ़ता है, गैसेस को ठंडा किया जाता है, अमोनिया को लिक्विड बनाया जाता है, नीचे से हम लिक्विड अमोनिया को हम कलेक्ट कर लेते हैं और जो बची कुची गैसेस होती हैं वो दोबारा से यहाँ पे जाके कंबाइन होती रहती हैं। ये एक स्कीमेटिक डायग्राम है Haber's Process की और मोस्ट सिंप्लीफाइड है, बहुत ही आसानी के साथ समझा जा सकता है कि Haber's Process में होता क्या है। पर हमारा जो अहम काम है वो ये नहीं समझना कि हैबर प्रोसेस में क्या होता है, हमारा काम है Le Chatelier Principle को अप्लाई करना। सबसे पहली बात करते हैं कंसंट्रेशन की। तो बात यह है कि ये हमारे सामने आ रहा है लिखा हुआ कि भाई हाइड्रोजन के तीन मोल हो गए, नाइट्रोजन का एक हो गया, वन बाई थ्री रेशो में रिएक्ट करते हैं और बनाते हैं अमोनिया। कंसंट्रेशन का मतलब है अमाउंट को चेंज करना। अगर मिसाल के तौर पे हम ज्यादा नाइट्रोजन को ऐड कर दें, जो कि हम हवा से ही करते हैं, तो Le Chatelier Principle के मुताबिक इक्विलिब्रियम जो है वो राइट की तरफ जाएगा। क्यों जाएगा? क्योंकि जो हमने चेंज किया है, हमने नाइट्रोजन की मिकदार बढ़ाई है, तो इक्विलिब्रियम में दोबारा जाने के लिए नाइट्रोजन को खत्म करना पड़ेगा और नाइट्रोजन को खत्म करने के लिए यकीनन यकीनन रिएक्टेंट्स तेजी के साथ रिएक्ट करेंगे और ज्यादा से ज्यादा अमोनिया बनाएंगे। तो ये एक अच्छी बात होगी, हमारे लिए फायदे की बात होगी कि ज्यादा से ज्यादा अमोनिया प्रोड्यूस हो। लेकिन समझने वाली बात यह है कि जब अमोनिया की मिकदार बढ़ेगी तो हाइड्रोजन की मिकदार भी तो बढ़ेगी। एक अमोनिया अगर बढ़ रहा है तो तीन मोल ऑफ हाइड्रोजन भी तो बढ़ रहे हैं, तो हमें ज्यादा नेचुरल गैस यूज करनी पड़ेगी। तो एक्चुअल प्रैक्टिस के अंदर बेसिकली हम लोग इस कंसंट्रेशन को चेंज करते नहीं है, ठीक है ना, क्योंकि रेशो इस किस्म का नजर आ रहा है कि अगर आप नाइट्रोजन की मिकदार, हवा हवा तो मुफ्त की आ रही है, चलो नाइट्रोजन बढ़ा दो, लेकिन उसकी वजह से हाइड्रोजन भी तो ज्यादा चाहिए, तो कंसंट्रेशन का इतना फायदा नहीं है। टेम्परेचर की बात करते हैं। अब टेम्परेचर बढ़ाना है कि कम करना है, एक्सोथर्मिक रिएक्शन है, जहन में रखते हुए, Le Chatelier Principle को जहन में रखते हुए। अगर मिसाल के तौर पे मैं ऑपरेटिंग टेम्परेचर को बढ़ाता हूं, मैं इंक्रीज करने की कोशिश करता हूं, तो दो बातें हैं। एक तो ये कि वो इंक्रीज करेगा रेट ऑफ रिएक्शन, क्योंकि जब टेम्परेचर बढ़ता है तो रेट ऑफ रिएक्शन बढ़ता है, तो दोनों रिएक्शन तेज हो जाएंगे, फॉरवर्ड और रिवर्स दोनों, फॉरवर्ड भी बढ़ेगा रिवर्स भी बढ़ेगा, ठीक है। हालांकि रिवर्स हमें चाहिए नहीं, लेकिन बहरहाल अगर टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो दोनों ही बढ़ जाएंगे और इक्विलिब्रियम जो है शिफ्ट हो जाएगा लेफ्ट की तरफ। याद रखिए ये है एक एक्सोथर्मिक रिएक्शन। अगर ये एक्सोथर्मिक रिएक्शन है तो नतीजे में बात क्या हो रही है, बात यह है कि एक्सोथर्मिक रिएक्शन के अंदर एनर्जी रिलीज हो रही होती है, ठीक है ना, एनर्जी जो है वो रिलीज हो रही होती है, तो इक्विलिब्रियम लेफ्ट की तरफ शिफ्ट होगा और वो फेवर करेगा रिवर्स रिएक्शन को, ठीक है, ताकि ज्यादा से ज्यादा रिएक्टेंट बने। रिवर्स रिएक्शन एंडोथर्मिक है, क्योंकि ये वाला इधर जा रहा हूं तो मैं बता रहा हूं ये रिएक्शन है एक्सोथर्मिक, इधर वाला है एंडोथर्मिक। तो अगर आप टेम्परेचर बढ़ाओगे तो टेम्परेचर का बढ़ाना जाहिर सी बात है एंडोथर्मिक प्रोसेस को फेवर करेगा और ये हमारे लिए फायदेमंद तो नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि हम अमोनिया प्रोड्यूस करना चाहते हैं, ना कि अमोनिया से नाइट्रोजन और हाइड्रोजन। चलो फिर डिक्रीज करके देखते हैं। अगर ऑपरेटिंग टेम्परेचर को डिक्रीज करते हैं तो रेट ऑफ रिएक्शन कम हो जाएगा, फॉरवर्ड रिएक्शन भी स्लो हो जाएगा, रिवर्स रिएक्शन भी स्लो हो जाएगा, इक्विलिब्रियम तक पहुंचने में हमें ज्यादा वक्त लगेगा। लेकिन हाँ, एक फायदा होगा, इक्विलिब्रियम शिफ्ट होगा राइट की तरफ, इस तरफ इक्विलिब्रियम आ जाएगा, क्योंकि टेम्परेचर हम कम कर रहे हैं तो टेम्परेचर का कम करना एक्सोथर्मिक रिएक्शन को फेवर करता है, ठीक है ना। जब हम टेम्परेचर को कम करते हैं तो एक्सोथर्मिक रिएक्शन तेज होता है, तो नतीजे में अमोनिया ज्यादा से ज्यादा प्रोड्यूस होगी। तो अब क्या करें, ये दोनों बातें, टेम्परेचर को बढ़ाएं कि टेम्परेचर को कम करें। तो हम ये करते हैं, टेम्परेचर एक कॉम्प्रोमाइज टेम्परेचर रखते हैं 400 से लेके 450 डिग्री सेल्सियस, जो कि reasonably high proportion of ammonia तो प्रोड्यूस करता है इक्विलिब्रियम में, ठीक है ना, और शॉर्ट से शॉर्ट टाइम है, क्योंकि अगर आप टेम्परेचर बहुत ज्यादा बढ़ा दोगे तो वो रिवर्स में चला जाएगा, टेम्परेचर कम रखोगे तो रिएक्शन देर में होगा। हम ये चाहते हैं रिएक्शन थोड़ा जल्दी भी हो जाए और फॉरवर्ड भी रहे, तो ये है कॉम्प्रोमाइज टेम्परेचर जो कि आमतौर पे रखा जाता है Haber's Process का। प्रेशर को चेंज करके देखते हैं, ठीक है ना, प्रेशर का बढ़ना, प्रेशर का कम होना। अगर मैं प्रेशर को इंक्रीज करता हूं तो इक्विलिब्रियम शिफ्ट हो जाएगा राइट की तरफ, ठीक है। अच्छा, अब ये क्या वजह है, प्रेशर ज्यादा तो वॉल्यूम कम, और आप देख सकते हो इसका एक मोल है, इसके तीन मोल है, टोटल कितने हो गए रिएक्टेंट में, टोटल चार मोल हो गए, और ये हो गए कम, यानी कि यहाँ पे प्रोडक्ट का वॉल्यूम कम है, प्रोडक्ट का वॉल्यूम कम है, इसका वॉल्यूम ज्यादा है। तो प्रेशर बढ़ाओगे तो वो कम वाले वॉल्यूम को फेवर करेगा, यानी कि फॉरवर्ड डायरेक्शन में जाएगा, ठीक है। There are less number of moles, वही जो बात मैंने आपको समझाई है। तो और इसी के साथ साथ एक काम और होगा, प्रेशर ज्यादा करने का मतलब है एक्सपेंस का बढ़ना और रिएक्शन का डेंजरस हो जाना, क्योंकि हम इंडस्ट्री के तौर पे प्रेशर को बढ़ा रहे हैं, इंडस्ट्री के लेवल के ऊपर मेगा प्रोजेक्ट चल रहा है, कोई ऐसा छोटा मोटा रिएक्शन नहीं करा रहे हम लैब के अंदर। तो जाहिर सी बात है प्रेशर को बढ़ाने के लिए एक तो डेंजरस होगा, फिर हमारा पैसा भी ज्यादा लगेगा इतने बड़े स्केल के ऊपर ये काम करने के लिए। लेकिन अगर लेट से प्रेशर को डिक्रीज करते हैं तो वो रिवर्स रिएक्शन को फॉलो करेगा, प्रेशर कम तो वॉल्यूम ज्यादा, और वॉल्यूम ज्यादा रिएक्टेंट का है तो वो रिएक्टेंट की तरफ चला जाएगा, जो कि हमारे फेवर में बिल्कुल भी नहीं है। तो अब हम क्या करें, हम करते हैं प्रेशर इंक्रीज ताकि वो इस तरफ चला जाए 200 एटमॉस्फेयर, ठीक है, इकोनॉमिक ग्राउंड्स पे सही है, 200 एटमॉस्फेयर बनाया जा सकता है, यानी कि जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर है वन उसका 200 टाइम्स। अगर प्रेशर को बहुत ज्यादा कर दें तो कॉस्ट ज्यादा हो जाएगी, और फिर जाहिर सी बात है अमोनिया जो प्रोड्यूस होगी वो एक खास रेट पर ही बिक सकती है, तो हमें नुकसान होगा। तो ऐसा भी नहीं है कि प्रेशर को हज़ार कर दो, और ऐसा भी नहीं है कि प्रेशर को 200 से कम कर दो, क्योंकि अगर प्रेशर को कम करोगे तो लेफ्ट साइड पर चला जाएगा रिएक्शन, वो हमारे लिए फेवरेबल नहीं है।
कैटलिस्ट तो जाहिर सी बात है बड़ी अहम सी चीज है, कैटलिस्ट तो इसमें हम ऐड करेंगे, लेकिन कैटलिस्ट जो है वो आयरन होता है, ठीक है, ये बात सही है, या पोटेशियम हाइड्रोक्साइड उसमें ऐड कर देते हैं, लेकिन कैटलिस्ट का काम है Equilibrium तक जल्दी पहुंचना, Equilibrium को शिफ्ट करना नहीं है। तो सिर्फ प्रोसेस को स्पीड अप करने के लिए, क्योंकि वो एक्टिवेशन एनर्जी को कम कर देता है रिएक्शन की, वी यूज कैटलिस्ट। तो ओवरऑल अब आप देख लीजिए 400 से 450 डिग्री सेल्सियस रखा, 200 एटीएम टेम्परेचर करा, कैटलिस्ट ऐड करा, ताकि ज्यादा से ज्यादा अमोनिया कम से कम वक्त में कम से कम रिस्क के साथ प्रोड्यूस हो सके। ठीक है जी। अब Le Chatelier principle contact process में कैसे हो रहा है? Contact Process बेसिकली प्रोड्यूस तो करता है सल्फ्यूरिक एसिड, पर हमें उतनी डिटेल में जाना नहीं है, हम सिर्फ सल्फर ट्राइऑक्साइड की प्रोडक्शन देखेंगे with the help of sulphur dioxide. Sulphur dioxide जो प्रोड्यूस हो रहा है with the help of oxygen उसमें ऐड करते हैं, तो सल्फर ट्राइऑक्साइड जो प्रोड्यूस होता है, सिर्फ उतनी ही बात करेंगे Contact Process में, और इंशाल्लाह आपको समझ में आ जाएगा Le Chatelier principle. Exothermic reaction है, 196 किलोजूल पर मोल। मैं बता रहा हूँ वैल्यूज थोड़ी बहुत ऊपर नीचे हो सकती हैं, लेकिन ये बात कंफर्म है कि it is exothermic reaction, ये एक एक्सोथर्मिक रिएक्शन है, ये बात आपने जहन में रखनी है ताकि फिर Le Chatelier Principle को अप्लाई किया जा सके। ठीक है, तो अब इसमें रिएक्शन में हो क्या रहा है, ऑक्सीजन ले रहे हैं एयर से और ये आ रहा है हमारे पास सल्फर डाइऑक्साइड, यहाँ से आ रही है ऑक्सीजन, और टेम्परेचर रखा 450, प्रेशर रखा 1 एटीएम और वेनेडियम पेंटॉक्साइड रखा हमने कैटलिस्ट, नतीजे में प्रोड्यूस हो गया सल्फर ट्राइऑक्साइड, और फिर उसी सल्फर ट्राइऑक्साइड की मदद से हम सल्फ्यूरिक एसिड यानी कि H two S O four produce करते हैं, और जो अनरिएक्टेड गैसेज होती हैं वो यहाँ पे रिसाइकिल कर दी जाती हैं। तो मेन हमने सिर्फ सल्फर डाइऑक्साइड से ट्राई तक जाना है, इतना लंबा नहीं करना हमें। अब अप्लाई करते हैं Le Chatelier Principle. सबसे पहले कंसंट्रेशन देखनी पड़ेगी। कंसंट्रेशन देखते हुए आपने इस बात को जहन में रखना है कि अगर ज्यादा ऑक्सीजन को ऐड करते हैं Equilibrium में तो जाहिर सी बात है Equilibrium राइट की तरफ शिफ्ट होगी और ज्यादा से ज्यादा प्रोड्यूस हो सकता है सल्फर ट्राइऑक्साइड, क्योंकि जब हम मिकदार बढ़ा देंगे ऑक्सीजन की तो रिएक्शन कोशिश करेगा कि Equilibrium में वापस आए, उसके लिए ऑक्सीजन की मिकदार को कम करेगा और ऑक्सीजन को कम करने के लिए फॉरवर्ड डायरेक्शन में रिएक्शन शिफ्ट हो जाएगा। तो ऑक्सीजन एयर से मिल रही है, इस्तेमाल करो दबा के, कोई मसला नहीं। टेम्परेचर एक्सोथर्मिक रिएक्शन है, याद रखना। एक्सोथर्मिक रिएक्शन में फॉरवर्ड रिएक्शन जो है सल्फर ट्राइऑक्साइड एक एक्सोथर्मिक रिएक्शन है, तो टेम्परेचर का कम करना हमें फेवर करेगा। Le Chatelier Principle के मुताबिक अगर हम कम करेंगे टेम्परेचर तो फेवर होगा, ठीक है ना, क्योंकि एक्सोथर्मिक रिएक्शन है, और सिस्टम रिस्पॉन्ड करेगा पोजीशन को Equilibrium में उसको काउंटर करने के लिए वो ज्यादा से ज्यादा इस तरफ शिफ्ट करेगा, क्योंकि टेम्परेचर ज्यादा अगर मैं कर देता, अगर मैं टेम्परेचर को इंक्रीज करता तो वो रिवर्स में चला जाता, तो हम टेम्परेचर को लोअर ही रखेंगे।
ठीक है। और लेकिन हाँ, एक प्रॉब्लम हो जाएगी, जितना हम टेम्परेचर को कम रखेंगे उतना रिएक्शन स्लो हो जाएगा। तो ऐसा भी नहीं है कि बहुत कम रखना है, ठीक है, कहीं ऐसा ना हो स्लो हो जाए, और ज़्यादा भी नहीं कर सकते बहुत ज़्यादा टेम्परेचर, क्योंकि फिर वो रिएक्शन को रिवर्स कर देगा। तो फिर 400 से लेके 450 डिग्री सेल्सियस एक कॉम्प्रोमाइज टेम्परेचर है, जिसका मतलब हम high proportion of sulphur trioxide produce कर लेंगे, ठीक है, इक्विलिब्रियम मिक्सचर में, but in a very short interval of time, यानी कि टेम्परेचर बहुत ज़्यादा भी नहीं किया, बहुत कम भी नहीं किया, कम करते तो स्लो हो जाता, तो हमने रखा 400 टू 450 डिग्री सेल्सियस। प्रेशर का क्या करें, प्रेशर में देखना पड़ता है प्रोपोर्शन कितनी है, यहाँ पे 2 है, यहाँ पर 1 है, और नतीजे में यहाँ पर 2 प्रोड्यूस हो रहे हैं, वॉल्यूम कम हो रहा है। प्रेशर का बढ़ाना कम वॉल्यूम की तरफ जाता है। Le Chatelier Principle के मुताबिक अगर मैं इंक्रीज करता हूँ प्रेशर तो ये सिस्टम रिस्पॉन्ड करेगा। कैसे रिस्पॉन्ड करेगा? फेवर करेगा। अगर मैं प्रेशर को इंक्रीज करता हूं तो कम वाले की तरफ जाएगा, फीवर मॉलिक्यूल्स की तरफ जाएगा, और जैसे कि आपको नजर आ रहा है फीवर मॉलिक्यूल्स आपको नजर आ रहे हैं इन प्रोडक्ट, तो प्रेशर को इंक्रीज करने का फायदा होगा, ठीक है। तो सल्फर ट्राइऑक्साइड ज्यादा से ज्यादा प्रोड्यूस हो जाएगी, ठीक है। तो प्रेशर भी कम से कम रखना है, जितना प्रेशर को आप फॉर एग्जांपल अगर आप इंक्रीज करते हैं तो फॉरवर्ड रिएक्शन हो जाएगा, तो ध्यान रखना है हमें प्रेशर को भी अप्लाई करना है। कैटलिस्ट की बात की जाए तो कैटलिस्ट जो है वो सिर्फ दोनों रिएक्शन को तेज करता है, चाहे फॉरवर्ड हो चाहे बैकवर्ड हो। आमतौर पे सल्फर ट्राइऑक्साइड की प्रोडक्शन पे उसका आ, असर नहीं हो रहा कि बोलोगे ज्यादा से ज्यादा बन रही है सल्फर ट्राइऑक्साइड, ऐसा नहीं है। सल्फर ट्राइऑक्साइड की परसेंटेज पे कोई फर्क नहीं पड़ता, सिर्फ और सिर्फ इसका क्या मकसद है, to speed up the reaction, ठीक है। तो इस तरीके से ये पूरा का पूरा रिएक्शन किया जाता है एट 450 डिग्री सेल्सियस, ठीक है। टेम्परेचर हमने बहुत ज्यादा भी नहीं करा, बहुत कम भी नहीं करा, प्रेशर भी बहुत ज्यादा नहीं रखा, 1 ATM रख दिया और एक कैटलिस्ट रखा ताकि इक्विलिब्रियम जल्दी अचीव हो और हम प्रोड्यूस कर सकते हैं सल्फर ट्राइऑक्साइड को, ठीक है। तो देखा आप लोगों ने किस तरीके से इंडस्ट्री के लेवल के ऊपर हम Le Chatelier Principle को अप्लाई करते हैं और जो भी चीज़ हम प्रोड्यूस कर रहे होते हैं उसमें ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन हासिल करते हैं और कम से कम टाइम में, ताकि फ़ायदा ज़्यादा से ज़्यादा हो। तो आप भी अपना ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा करो और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस देखो Talha's Physics Academy की, इंशाल्लाह बहुत फ़ायदा होगा। That's all for this video. अल्लाह हाफिज़।